गुड इवनिंग मेरे प्यारे स्टूडेंट, सबसे पहले आप सभी को हैप्पी रिपब्लिक डे। प्यारे बच्चों, जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि 26 जनवरी के शाम से आपको जो भी बच्चे मेंबरशिप लिए हैं उन सभी के लिए स्पेशल कोर्स मैं लेकर आऊँगा। इस कोर्स के अंदर आप Basic Concept को सीखेंगे और चैप्टर्स का अच्छे से रिवीजन करेंगे अपने फाइनल एग्जाम की तैयारियों के लिए, ठीक है। लेकिन ये जो हमारा पहला वीडियो है इस कॉन्सेप्ट वाले कोर्स का, ये मैं सारे बच्चों के लिए फ्री कर दिया हूँ, क्योंकि आज रिपब्लिक डे भी है और मैं चाहता हूँ कि बाकी जो बच्चे हमारे अभी तक कोर्स परचेस नहीं किए हैं उनको ये पता चल जाए कि इस कोर्स के अंदर वो क्या सीखने वाले हैं और कैसे सीखने वाले हैं। तो ये वीडियो सारे बच्चे देखेंगे, लेकिन जो आने वाले जो वीडियोस रहेंगे इसी टाइप के, इस कोर्स के अंदर जो वीडियोस आने वाले रहेंगे वो कोर्स के जो Link रहेंगे ना, वो केवल उन्हीं बच्चों को मिलेगा जो मेंबरशिप लिए हैं। तो मेंबरशिप वाले बच्चे कल से 7 बजे एकदम रेडी रहना। मैं पिछले बार ये बताना भूल गया था कि आपको ये Link कहाँ से मिलेगा। ये वीडियोस हमारे चैनल में ही अपलोड रहेंगे, लेकिन किसी को नहीं दिख पाएगा क्योंकि वो अनलिस्टेड रहेंगे। आपके लिए मैं कम्युनिटी टैब में पोस्ट के द्वारा एक Link शेयर करूंगा हर शाम 7 बजे, जिसमें हम इसी कोर्स के आगे के जो क्वेश्चंस रहेंगे उन्हें हम डिस्कस करेंगे। जैसे आज हमारा जो पहला वीडियो है इसमें हम Percentage के बारे में पढ़ने वाले हैं। पहले Percentage का कॉन्सेप्ट समझेंगे, फिर इससे किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं ये सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको पता नहीं है कि कैसे हमारे कोर्स को ज्वाइन करना है, कैसे इसे लेना है, तो बहुत ही आसान है। सिंपल सब्सक्राइब के बटन में, उसके बगल में एक बटन होगा ज्वाइन के नाम से, उस बटन में आप क्लिक कीजिए और आपको जो सी भी मेंबरशिप लेनी हो आप ले सकते हैं। मिनिमम वाला भी लेना हो तो आप मिनिमम वाला 159 रुपीज़ का है वो ले सकते हैं। उसके थ्रू भी आप हमसे आगे के वीडियोस के थ्रू पढ़ सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना किए बिना हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Percentage के बारे में, ठीक है। Percentage क्या होता है पहले आपको ये समझना पड़ेगा। जैसे आपने एक मूवी देखी होगी या फिर आपने नहीं तो आपके पेरेंट ने देखी होगी, अमर अकबर एंथनी के नाम से आता। उसमें क्या था कि 3 भाई थे और तीनों जुड़वा थे, ट्विंस थे, लेकिन वो क्या हो गए थे, बिछड़ गए थे। तो बस यहाँ पर भी जो Percentage होता है ना, Percentage हो लो, ले लो आप, डेसिमल ले लो या फिर आप फ्रैक्शन ले लो, ये तीनों आपस में जुड़वा भाई है। मैं फिर से आपको बताता हूँ, चाहे आप फ्रैक्शन ले लो, फ्रैक्शन, या फिर आप ले लो डेसिमल। और यहाँ पर आप लोग राइटिंग में ध्यान बिल्कुल मत दीजिएगा क्योंकि बोर्ड में हम बहुत कम पढ़ाए हैं इस वाले बोर्ड में, तो राइटिंग थोड़ी सी बिगड़ी हुई मिलेगी आपको शुरुआत में, बाद में वो सुधर जाएगी, उसका चिंता मत कीजिए आप लोग। और उसके बाद हम लोग आते हैं Percentage में। तो ये तीनों सेम टू सेम होते हैं, बस क्या कह लो आप लोग कि अलग-अलग भाई हैं, जुड़वा भाई हैं, तीनों का मतलब सेम होता है, बस लिखने का तरीका चेंज हो जाता है। जैसे मेरा हमेशा से फेमस रहा है डेयरी मिल्क का एग्जाम्पल, तो फिर से मैंने यहाँ पर 5 रुपये वाला डेयरी मिल्क बना लिया है, लेकिन अब इसका रेट थोड़ा बढ़ गया, शायद 10 रुपये हो गया है। तो इसमें हमने क्या किया, इस डेयरी मिल्क में टोटल 4 पार्ट्स हैं। अगर मैं उसमें से एक पार्ट ले लेता हूँ, इस वाले पार्ट को अगर मैं ले लूँ, तो फिर हमारा फ्रैक्शन के फॉर्म में ये वाला पार्ट क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा 1/4। ये आप लोग को पता ही होगा, टोटल 4 पार्ट्स हैं, तो नीचे में 4 लिख दिया मैंने, उसमें से हमने एक पार्ट लिया है तो ऊपर में 1 लिख लिया। तो इस 1 वाले इस पार्ट को, यहाँ से यहाँ तक का जो पार्ट है, इसको हम फ्रैक्शन के फॉर्म में 1/4 लिखेंगे। ओके, तो अगर हमको इसी को डेसिमल के फॉर्म में लिखना रहे तब कैसे लिखेंगे? तो सिंपल हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड दे देंगे और हमारा जो आंसर आएगा वो डेसिमल में आ जाएगा। तो इसको डिवाइड देने के बहुत सारे तरीके हैं। अभी मैं फटाक से आपको एकदम बेसिक वाला जो आप लोग बचपन से पढ़ते हुए आए हो वही डिवाइड वाला तरीका यूज़ करेंगे। हम लोग फोर से डिवाइड देंगे वन को, तो चूंकि ये छोटा नंबर है तो पहले डेसिमल लगा करके यहाँ जीरो बढ़ाएंगे तो फोर टू जो हमारा एट हो जाएगा, बच जाएगा टू। उसके बाद फिर से हम लोग जीरो बढ़ाएंगे तो फोर फाइव जो हो जाएगा हमारा ट्वेंटी और ये पूरा खेल खत्म हो जाएगा। तो पॉइंट टू फाइव आया, इसका मतलब डेसिमल वाला जो आंसर है वो जीरो पॉइंट टू फाइव है। अगर पॉइंट के लेफ्ट में कुछ नहीं है तो वहां पर हम लोग जीरो लिख सकते हैं। Is that clear? तो अब ये हमारा डेसिमल वाला फॉर्म हो गया। अब उसके बाद आते हैं Percentage में कि अब इसी को हम लोग अगर डेसिमल के फॉर्म में देखें तो 0.25 कहेंगे और इतने ही को अगर फ्रैक्शन के फॉर्म में कहें तो वन बाई फोर कहेंगे। और अब आते हैं Percentage में कितना कहें, तो Percentage में निकालने के लिए इसका क्या किया जाता है, जो भी फ्रैक्शन वाला फॉर्म रहता है ना उसका मल्टीप्लाई कर दिया जाता है हंड्रेड परसेंट से। अगर किसी भी चीज़ को, किसी भी नंबर को, किसी भी Percentage को दिया हुआ हो या फिर कोई भी चीज़ अगर आपको दिया हुआ है, चाहे डेसिमल में दिया हो चाहे फ्रैक्शन में दिया हो, अगर उसको Percentage में कन्वर्ट करना है तो हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई करना रहेगा। तो हम लोग मान लो इन दोनों में से मैं फ्रैक्शन को ही ले लेता हूँ, वन बाई फोर का मल्टीप्लाई कर देता हूं मैं हंड्रेड परसेंट से। तो अब ये सॉल्व कैसे होगा, इसको हमको कट करना पड़ेगा, कट कर लेते हैं। फोर वन जा फोर, या फोर टू जा एट हो जाएगा, टेन में से एट कट हुआ बचा टू, तो वो टू आगे जाकर इसको ट्वेंटी बना देगा, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी आ जाएगा। अब ट्वेंटी फाइव का वन से मल्टीप्लाई कर दो तो ट्वेंटी फाइव ही रहेगा, यानी कि Percentage के फॉर्म में अगर इस वन पार्ट को कहा जाए तो वो हो जाएगा twenty five percent. Is that clear? तो अगली बार जब आपके दोस्त आपको चॉकलेट देना तब उसे मैथ के लैंग्वेज में बात कीजिएगा, आप बोलिएगा मुझे वन फोर्थ दे दो या जीरो पॉइंट टू फाइव दे दो या फिर मुझे ट्वेंटी फाइव परसेंट दे दो। तो फिलहाल हम लोग ये Percentage यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो I hope आपको Percentage ऐसे समझ में आ गया होगा कि होता क्या है। अब इसी को कन्वर्ट करने के लिए आता है क्वेश्चन, जैसे लिखा रहेगा कि फोर परसेंट को कन्वर्ट कीजिए, किसमें किसमें कन्वर्ट कीजिए, एक फ्रैक्शन में कन्वर्ट कीजिए और एक डेसिमल में कन्वर्ट कीजिए। तो कैसे कन्वर्ट किया जाएगा, बहुत ही आसान है। जैसे अगर इसको मुझे फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना रहे तो मैं परसेंट का मतलब होता है डिवाइड में हंड्रेड। अगर किसी भी नंबर के बगल में परसेंट लगा हुआ आपको दिख रहा है तो समझ जाओ कि उसके नीचे एक हंड्रेड छुपा हुआ है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर टू बाई हंड्रेड लिखा हुआ है ना, तो इसको ही हम लोग टू परसेंट कहते हैं। अगर हमारे पास ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड लिखा हुआ है तो इसको ही हम लोग ट्वेंटी फाइव परसेंट कहते हैं। समझ में आ गया? तो यहाँ पर अगर फोर परसेंट को हमको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए बोला जाए तो आप क्या करो, डायरेक्ट इसको फोर बाई हंड्रेड लिखोगे। अब जो ये कट होगा ना तब तक कट करते जाएंगे, इसको हम लोग लोएस्ट टर्म में लिखना सीखेंगे। तो चूंकि ये टू से कट हो रहा है दोनों, या फिर कह लो दोनों फोर से भी कट हो रहा है, तो फोर से कट कर लेते हैं। फोर वन जा फोर हो जाएगा ऊपर में, नीचे में फोर टू जा एट हो गया, टेन में से एट कट हुआ बचा टू, वो आगे जाकर के ट्वेंटी बना देगा, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी आ जाएगा, यानी वन बाई ट्वेंटी फाइव। ये हो गया हमारा फोर परसेंट का फ्रैक्शनल फॉर्म। और अगर इसी को हमको और आगे क्या बोला जाए कि डेसिमल में भी कन्वर्ट कर दो, तो आपको इतना लंबा चौड़ा डिवाइड करने की भी जरूरत नहीं है। इसका ट्रिक ये है कि आप इसको फिर से लिखिए फोर बाई हंड्रेड, नीचे में देखिए दो जीरो है, तो दो जीरो के वजह से क्या होता है, किसी भी नंबर के अगर डिनोमिनेटर में दो जीरो वाला नंबर हो, यानी कि हंड्रेड हो या तीन जीरो वाला अगर थाउजेंड है, तो हम लोग राइट साइड से ऊपर वाला नंबर को लिखते हैं और उधर हम लोग डेसिमल लगाते हैं, तो एक जीरो की वजह से डेसिमल यहाँ लगता, दूसरे जीरो की वजह से एक और डिजिट के बाद डेसिमल लगता है, लेकिन यहाँ पर तो कोई डिजिट ही नहीं है दूसरा डिजिट, तो हम लोग क्या करते हैं, एक जीरो यहाँ पर लिख देते हैं। तो अब ये दो डिजिट हो गया, उसके बाद डेसिमल लगाएंगे क्योंकि नीचे में दो जीरो था। तो ये हमारा फोर परसेंट जो होगा, अगर उसको हम लोग डेसिमल के फॉर्म में देखें तो वो जीरो पॉइंट जीरो फोर हो जाएगा। तो ये सब बेसिक से क्वेश्चन थे। यहाँ पर मैंने आपको परसेंट को कन्वर्ट करना सिखाया फ्रैक्शन में और डेसिमल में। उसी तरीके से अगर डेसिमल में दिया हुआ रहे और उसको बोले कि आप बदलो फ्रैक्शन में या फिर Percentage में, तो भी वही तरीका है। जैसे मान लो जीरो पॉइंट टू फाइव, इसी को हम लोग ले लेते हैं। अगर इसको बोला जाए कि आप क्या करो Percentage में बदलो, तो मैंने आपको क्या बताया कि कोई भी नंबर को अगर परसेंट में बदलना हो तो हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई करना रहता है। तो यहाँ पर हम लोग जीरो पॉइंट टू फाइव का मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड परसेंट से, तो ये हमारा कितना आ जाएगा। देखो यहाँ पर एक जीरो की वजह से डेसिमल बाहर खिसक जाएगा, जब मल्टीप्लाई होता है ना जीरो से तो डेसिमल बाहर जाता है, और जब डिवाइड होता है तो डेसिमल अंदर आता है। तो यहाँ पर इस जीरो की वजह से ये डेसिमल यहाँ खिसक गया और दूसरे जीरो की वजह से डेसिमल पूरा बाहर निकल गया, तो जीरो टू फाइव आ जाएगा। तो जीरो तो लिखने की जरूरत है ही नहीं, अगर नंबर बन गया तो डायरेक्ट हम लोग उसको टू फाइव लिखेंगे, और डेसिमल यहाँ पर आ गया, बाहर आ गया है, तो डेसिमल को भी लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हमारा हो जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव को ही हम लोग ट्वेंटी फाइव परसेंट कहते हैं। जैसे कि आपने देखा भी था डेसिमल में जीरो पॉइंट टू फाइव आया था और Percentage में ट्वेंटी फाइव परसेंट आया था। अब इसी को अगर हमको बोला जाए कि आप क्या करो फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो, तब कैसे करोगे, तो इसका आप लोग ये वाला फॉर्म लिखोगे। यहाँ बगल में बताता हूँ मैं। जैसे हमारे पास 0.25 है तो इसको आप लोग 25 लिखिए और डिवाइड बाई में 100 कर दीजिए, क्योंकि हम जानते हैं कि अगर डेसिमल के बाद दो डिजिट है इसका मतलब नीचे में 100 है। जैसे कि मैंने आपको भी यहाँ पर भी एग्जांपल से समझाया था कि नीचे में दो जीरो यानी कि राइट साइड से दो डिजिट के बाद डेसिमल, तो यहाँ से राइट साइड के दो डिजिट के बाद डेसिमल है तो नीचे में हम लोग हंड्रेड लिख सकते हैं। इसको ही इस फॉर्म में लिखा जा सकता है, ये इसका फ्रैक्शनल फॉर्म हो जाएगा। ठीक है, अब आप लोग इसको लोवेस्ट टर्म में कन्वर्ट कर दो, ये फोर से हमारा कट हो, सॉरी ट्वेंटी फाइव से डायरेक्ट कट हो रहा है तो ट्वेंटी फाइव से कट कर दो, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, खेल खत्म। तो वन बाई फोर जो होगा इसका फ्रैक्शनल फॉर्म हो जाएगा। तो I hope अब आपको कन्वर्ट करना आ ही गया होगा, ये समझ में आ गया होगा कि तीनों चीज़ें सेम ही होती हैं, फ्रैक्शन हो चाहे डेसिमल हो चाहे Percentage हो, बस तीनों का रूप अलग अलग होता है, लिखने का तरीका अलग अलग होता है और बोलते अलग है। ठीक है, अब हम लोग Percentage के ट्रिक्स पढ़ेंगे और सीखेंगे कि जब अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आते हैं तो उनको कैसे सॉल्व किया जाता है। आइए मैं आपको क्वेश्चन समझाता हूँ। तो देखो एक जो क्वेश्चन है हमने क्लास सेवन के बुक से ले लिया है, जिसमें अगर आपने ये लोग क्वेश्चन बन लिया ना आपसे, तो आप समझ लो कि आपने Percentage का Basic Concept क्लियर कर लिया। अब आप क्लास नाइन में पढ़ो चाहे टेन में पढ़ो, किसी भी क्लास में रहो, अगर आपने इसका ये कॉन्सेप्ट समझ लिया क्लास सेवन के बुक से तो Percentage आपके लिए बहुत आसान होने वाला है। तो क्वेश्चन ये है कि find the number whose thirteen percent is sixty five, यानी वो नंबर बताइए जिसका थर्टीन परसेंट सिक्सटी फाइव है। तो अब इसको कैसे सॉल्व किया जाए? बहुत सारे टीचर इसको एक्स मान करके सॉल्व कराते हैं, बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि मैं कौन से नंबर को कब डिनोमिनेटर में लिखूं, किस नंबर को मैं न्यूमरेटर में लिखूं और कब मल्टीप्लाई हंड्रेड परसेंट से करूं कब नहीं करूं। तो मैं इसे आपको कॉन्सेप्ट समझाता हूं, बहुत ही आसान कॉन्सेप्ट है। हमसे क्वेश्चन में बोल रहा है कि thirteen percent is equal to sixty five.
थर्टीन परसेंट सिक्सटी फाइव है। अब आप लोग ध्यान रखना, किसी भी चीज़ का टोटल जो पार्ट होता है ना वो खुद में हंड्रेड परसेंट होता है। जैसे ये जो पूरा का पूरा अगर चॉकलेट देखा जाए तो ये ट्वेंटी फाइव परसेंट है, ये ट्वेंटी फाइव परसेंट है, ये ट्वेंटी फाइव है और ये भी ट्वेंटी फाइव है। तो चारों ट्वेंटी फाइव परसेंट को मिलाओगे तो कितना आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। तो अगर कोई भी अमाउंट है ना तो वो खुद में हंड्रेड परसेंट होता है। जैसे मैं खुद में हंड्रेड परसेंट हूँ, मेरा ये जो मार्कर है ये खुद में हंड्रेड परसेंट है, ये व्हाइट बोर्ड खुद के लिए हंड्रेड परसेंट है। तो सारी चीज़ें खुद में जब देखेंगे तो उसको पूरा का पूरा जब मिलेंगे ना तो वो हंड्रेड परसेंट कहलाएगा। तो हमको यानी कि हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकालना है। हमसे बोल क्या रहा है कि वो नंबर पता कीजिए जिसका थर्टीन परसेंट सिक्सटी फाइव है। तो इसका मतलब कि वो नंबर खुद में कितना होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। तो अब हंड्रेड परसेंट कैसे निकाले हम लोग, तो उसके लिए कुछ मत करो, एकदम सिंपल सा तरीका जो आपने बचपन से पढ़ रखा है क्लास सिक्स में। आप लोग क्या करो, इस थर्टीन को इधर ट्रांसफर करो। सिक्सटी फाइव पहले से इधर है, थर्टीन को मान लो कि इसके साथ चिपका हुआ है तो मल्टीप्लाई में है, तो इधर आएगा थर्टीन तो डिवाइड में हो जाएगा, तो इधर केवल हमारे पास परसेंट बच गया। ओके, लेकिन ये परसेंट बच गया, इसका मतलब क्या है कि ये हमारा वन परसेंट है। जैसे हम लोग इसको लिखना चाहूँ तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ क्या, वन मल्टीप्लाई थर्टीन परसेंट, तो वन मल्टीप्लाई थर्टीन परसेंट यानी कि थर्टीन परसेंट ही होगा। वन से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो वही आता है। यानी कह लो, ये समझ लो कि यहाँ पर आपका वन परसेंट बचा हुआ है, यानी कि ये वन बच गया, हमने थर्टीन को इधर ट्रांसफर कर दिया। इतना समझ में आ गया। ये हमारा ट्रिक है, ध्यान रखना ना, इसमें आप लोग ज़्यादा दिमाग मत लगाना, बस ये ट्रिक समझना आप लोग इसमें, ठीक। इसमें आपको दिमाग की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, बहुत आसानी सॉल्व हो जाएगा। अब हमारा वन परसेंट अगर इतना है तो हंड्रेड परसेंट निकालना है, तो इसको मैं हंड्रेड परसेंट कैसे बनाऊं, इसको मैं हंड्रेड परसेंट बनाने के लिए क्या करूंगा, इसका हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो अगर मैं हंड्रेड का वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो इधर वन हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। और रूल क्या कहता है कि अगर आप इक्वल के लेफ्ट में हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर रहे हो या किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो इक्वल के राइट में भी उतना ही से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो सिक्सटी फाइव बाई थर्टीन इधर था, इसका ही मल्टीप्लाई हम लोग हंड्रेड से कर देंगे, बस आ गया सॉल्यूशन। आपने जहां इसको सॉल्व किया आपका हंड्रेड परसेंट निकल जाएगा, यानी कि वो नंबर निकल जाएगा। देखो कैसे करेंगे, थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन फाइव जा हमारा सिक्सटी फाइव हो गया, फाइव का हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो तो आ गया फाइव हंड्रेड, यानी कि वो जो नंबर है ना वो फाइव हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड का ही थर्टीन परसेंट सिक्सटी फाइव होगा। इतना आसान क्वेश्चन रहता है। और इसी को अगर अभी आप एक्स मान करके सॉल्व करोगे तो जब आगे के क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड होते जाएंगे ना तो बहुत दिक्कत होगा। और अगर आपने ये मेरा वन परसेंट वाला ट्रिक समझ लिया, ये इस नाम, इस ट्रिक का मैंने नाम दिया है वन परसेंट ट्रिक। अगर आपने वन परसेंट का ट्रिक समझ लिया कभी भी Percentage को पढ़ते समय, तो आप चाहे क्लास ट्वेल्थ में हो जाओ या फिर आप कॉम्पिटिशन की तैयारी करो, आपका जो टाइम है बहुत ज़्यादा बचने वाला है। तो चलिए ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, एक आध क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं। जो हमारा सेकेंड टाइप का क्वेश्चन है वो ऐसा आता है, यहाँ पर हमसे इसी चीज़ को जो भी हमने पढ़ा ना पिछला वाला क्वेश्चन उसी से रिलेटेड ये भी है। इसमें बोल रहा है ये क्लास एट की बुक से, ध्यान रखना पिछला वाला क्वेश्चन हमने क्लास सेवन से लिया था, थोड़ा बेसिक वो था, अब थोड़ा सा ये नंबर बड़ा कर दिया है और थोड़ा सा इसको कॉम्प्लिकेटेड बनाने की कोशिश किया गया है। इसमें कह रहा है कि मैन सेव एटीन परसेंट, एक आदमी एटीन परसेंट बचा रहा है अपने मंथली इनकम से, यानी मंथली इनकम को जितना भी हो रहा है ना उसका वो एटीन परसेंट बचा ले रहा है। और आ, कितना सेव कर रहा है वो, तो वो सेव कर रहा है three thousand seven hundred eighty rupee. महीना में जितना भी उसको सैलरी मिल रहा है उसमें से एटीन परसेंट बचाया, और ये जो एटीन परसेंट उसने बचाया ना, अगर उसको हम रुपए के फॉर्म में देखें तो वो इतना रुपए सेव कर रहा है पर मंथ। तो बताइए what is his monthly income, तो उसका जो मंथली इनकम होगा वो कितना होगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि टोटल कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट होता है और हमको यहाँ पर एटीन परसेंट का वैल्यू दिया हुआ है, तो इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे कि हमारा सॉल्यूशन बनेगा, है ना, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। हम शॉर्टकट में लिखो, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमसे कहा जा रहा है कि जो एटीन परसेंट है ना वही हमारा है थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड एटी रुपी। आप लोग चाहो तो एक वर्ड, एक लाइन यहाँ पर यह भी लिख सकते हो स्टार्टिंग में कि let the, uh, monthly income, M I लिख देता हूँ मैं शॉर्टकट में मंथली इनकम को, monthly income of man be hundred percent. मान लेते हैं कि उसका जो मंथली इनकम होगा वो हंड्रेड परसेंट होगा। इस टाइप से आप स्टेटमेंट बना करके लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास एटीन परसेंट का वैल्यू दिया हुआ है थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड एटी रुपी, हमको निकालना है हंड्रेड परसेंट, तो हम क्या करेंगे, परसेंट को इधर ट्रांसफर करेंगे, सॉरी मतलब एटीन को इधर ट्रांसफर करेंगे, तो इधर बच जाएगा परसेंट इक्वल टू साइड में थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड एटी हो जाएगा और ये एटीन इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा। अब हम क्या जानते हैं, हंड्रेड परसेंट निकालने के लिए इधर भी हंड्रेड लिखना पड़ेगा, यानी हंड्रेड से इसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और अगर इधर हंड्रेड से करेंगे तो इधर भी करना पड़ेगा। अब इसको कट करो और आपका आंसर रेडी है। यहाँ पर हमारा एटीन वन जा एटीन हो गया, एटीन टू जा हो जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सेवन से थर्टी सिक्स कट हुआ, बचा वन, वो वन आगे जाकर इसको एटीन बना देगा, तो यहाँ पर फिर एटीन वन जाए एटीन हो जाएगा और ये जीरो उतर जाएगा। तो टू वन जीरो मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो बस हमारा दो जीरो बढ़ जाएगा, टू वन जीरो में दो जीरो और बढ़ा दो, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किए इसका मतलब, तो ये हमारा हो जाएगा ट्वेंटी वन थाउजेंड, यानी कि उस आदमी की जो मंथली इनकम है वो ट्वेंटी वन थाउजेंड है और इस ट्वेंटी वन थाउजेंड का ही एटीन परसेंट इतना रुपये होगा। तो देखा आपने, जब आप ये ट्रिक लगा रहे हो तो कितने आसानी से सॉल्व हो रहा है और ये Percentage पढ़ने में मजा भी आ रहा है। चलिए कुछ और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखो अभी जो आपने क्वेश्चन पढ़े वो थे रिलेटेड Percentage से, यानी आपको परसेंट दिया हुआ रहे और आपको अमाउंट पूछा जाए। अब जो हम लोग क्वेश्चन पढ़ेंगे इसमें आपको दिए रहेंगे दो नंबर्स, यानी दो अमाउंट का आपको दिए रहेंगे और आपसे Percentage पूछा जाएगा। तो अगर आपसे अमाउंट पूछ रहा है तब आप लोग वन परसेंट वाला ट्रिक लगाइएगा, और अगर परसेंट पूछ रहा है तब वहां पर आपको एक्स मान करके बनाना है, ये ज़्यादा आसान पड़ेगा। कैसे आसान पड़ेगा ये मैं आपको समझाता हूँ। जैसे हमसे क्वेश्चन दिया गया क्लास सेवन्थ के बुक में कि what percent of eighty four is fourteen, यानी एटी फोर का कितना परसेंट फोर्टीन होगा। Is that clear? Question समझ में आ गया। तो हम लोग मान लेते हैं कि लेट, ठीक है, let x percent of eighty four is fourteen, बस इतना ही आपको लिखने आना चाहिए। अगर आपने ये लाइन लिख लिया तो समझ लो आपने सॉल्व कर लिया। हमने क्या माना कि, आ, फोर्टी, एटी फोर का जो फोर्टीन है ना वो एक्स परसेंट है। अब ये जो लाइन आपने लिखा है ना आधा इंग्लिश और आधा मैथ में, इसको पूरे मैथ में कन्वर्ट कर दो। पूरे मैथ में कन्वर्ट करने का मतलब क्या है, जैसे एक्स की जगह में तो एक्स ही रहेगा, उसका तो कोई मतलब होता नहीं है। परसेंट का मतलब मैंने आपको क्या समझाया था स्टार्टिंग में वीडियो के, परसेंट मतलब डिवाइड में हंड्रेड होता है, तो हम लोग परसेंट के बदले यहाँ पर हंड्रेड लिख देंगे।
ऑफ का मतलब मैंने क्या बताया, मल्टीप्लाई। कभी भी अगर मैथ में कहीं पर ऑफ लिखा हुआ आ जाए ना तो समझ जाओ उसका मतलब मल्टीप्लाई हो रहा है। तो ऑफ के बदले में मल्टीप्लाई लगा दो, 84 हो गया। और इज का मतलब होता है इक्वल। किसी भी नंबर में जैसे 2 इज इक्वल टू 4 या फिर 2 इज इक्वल टू 2, तो 2 इक्वल 2 लिख दो इस तरीके से, ठीक है। तो इज का मतलब यहाँ पर इक्वल हो जाएगा और ये 14 उतर जाएगा। तो हमने क्या किया, परसेंट के बदले नीचे 100 लिखा, ऑफ के बदले मल्टीप्लाई लिखा, इसके बदले इक्वल लगाया, इक्वेशन रेडी हो गया। बस इसी इक्वेशन को सॉल्व करना है, हमको निकालना है एक्स का वैल्यू। तो सबसे पहले 84 को इधर ट्रांसफर करेंगे तो इक्वल के उस साइड में 14 हमारा पहले से था, 84 इधर मल्टीप्लाई में तो इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा 84। दूसरा हमको केवल एक्स का वैल्यू चाहिए, हमको तो 100 का वैल्यू चाहिए नहीं, तो 100 को इधर ट्रांसफर कर देंगे, तो 100 इधर डिवाइड में है तो इधर आकर के 100 हमारा मल्टीप्लाई में हो जाएगा। इक्वल के लेफ्ट में क्या बच गया, केवल एक्स बच गया। हमने 84 और 100 दोनों को ट्रांसफर कर दिया। अब इसको मल्टी आप क्या करो, कट पीट कर दो। तो जैसे ये दोनों मेरा कट हो रहे हैं डायरेक्ट, 14 वन जा 14, 14 सिक्स जा हमारा 84 होता है। अब ऊपर में 100 वन जा 100 आ जाएगा और नीचे में हमारा 6 आ जाएगा। फिर इसको हम लोग और भी कट कर सकते हैं ना, यहाँ पर हमारे पास ये 2 से कट हो रहा है, 2 के टेबल में 2 3 जा 6 हो जाएगा और 2 का टेबल में 50 टाइम पे 100 आ जाएगा। तो ऊपर में 50 वन जा 50 लिख लो और नीचे में आप लोग 3 कर दो, तो 50 बाई 3 आ गया है। अभी ये हमारा क्या है, पूरा पूरा आंसर नहीं आया। अभी हम लोग इसको बहुत बड़ा इंप्रॉपर फ्रैक्शन है ना, तो इसको हम लोग मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। अब कई बार बच्चे बड़े बड़े क्लास में चल जाते हैं और मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना ही नहीं जानते हैं, तो उसके लिए मैंने एक छोटा सा ट्रिक बनाया है जिसको हम बोलते हैं एंटी क्लॉकवाइज ट्रिक। उसमें क्या करना है, आपको इसको डिवाइड देना है पहले नॉर्मली, जैसे आप डिवाइड देते हो, जैसे मैं 50 को डिवाइड दे दूंगा 3 से, तो हमारा 3 वन जा 3 हो जाएगा, बच जाएगा 2, ये 0 उतर गया, तो 3 सिक्स जा हो जाएगा 18 और फिर से बच जाएगा 2। अब ये तो डिवाइड हो नहीं सकता, अब हम लोग डेसिमल लगाएंगे, लेकिन हमको डेसिमल नहीं लगाना है, हमको इसको कन्वर्ट करना है मिक्स फ्रैक्शन में, ठीक है। तो अब ये क्या करो आप लोग, इसको एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी कैसे घूमता है, घड़ी ऐसे घूमता है, इस तरीके से चलता है ना, हमारे से 12 में है यहाँ पर, तो इधर आएगा, फिर इधर आएगा, फिर इधर, मतलब इस डायरेक्शन में चलता है, इसको क्लॉकवाइज कहा जाता है। और एंटी क्लॉकवाइज उल्टा, जैसे मान लो 3 में है यहाँ पर, तो 3 से वापस 12 में आ गया, फिर 12 से वापस 9 में चल गया, इसको उल्टा जब चलता है इसको एंटी क्लॉकवाइज बोलते हैं। तो हमारा ट्रिक का भी नाम है एंटी क्लॉकवाइज, हम इसको उल्टा घुमा देंगे तो हमारा ये 2 देखो ये क्या हो रहा है, पहले तो यहाँ पर आप फ्रैक्शन का साइन बना लो क्योंकि हम लोग इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर रहे हैं। अब ये 2 नीचे से ऊपर जा रहा है तो ऊपर में 2 लिख दो, 16 हमारा ऊपर से लेफ्ट की तरफ आ रहा है तो लेफ्ट में 16 लिख दो, 3 हमारा ऊपर से नीचे जा रहा है तो नीचे में 3 लिख दो, बस यही आंसर हो गया। बच्चे लोग इसको डिवाइड करने जानते हैं लेकिन कौन से नंबर को कहाँ पे लिखना है इसमें कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, उसीलिए मैंने ये ट्रिक बनाया है कि आप बस उल्टा घुमा दीजिए एंटी क्लॉकवाइज और ये आपका आंसर आ गया। यानी कि जो 14 है वो 84 का 16 एंड 2 बाई 3% है। खेल खत्म इस क्वेश्चन का। चलिए कुछ और रिलेटेड क्वेश्चन देखते हैं जो थोड़ा सा अलग हो, इससे थोड़ा सा टफ हो। सो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कुछ इस तरीके से आता है। अब इस टाइप से क्वेश्चन दो टाइप से आएंगे, एक तो बढ़ा करके आता है Percentage को और एक बार है कम करके आता है, जैसे डिस्काउंट वाले क्वेश्चन। तो दोनों टाइप से हम लोग क्वेश्चन समझेंगे। ये क्वेश्चन हमसे कहा गया है कि एक प्राइस है स्वेटर का जो इंक्रीज हुआ है, इंक्रीज का मतलब क्या होता है, बढ़ाना, डिक्रीज मतलब कम करना। तो कितना इंक्रीज हुआ है, 8% इंक्रीज हुआ है।
If the increase price is rupee 1566, यानी कि जब प्राइस इंक्रीज हो गया 8%, तब जो नया प्राइस बना ना इंक्रीज होने के बाद वो इतना बना है, तो बताइए जो ओरिजिनल प्राइस था वो कितना था। तो हम लोग क्या जानते हैं, ओरिजिनल प्राइस यानी स्टार्टिंग का प्राइस, और किसी भी चीज़ का जो स्टार्टिंग का वैल्यू होता है बिना बटा, क्या बोलते हैं, बिना बढ़ाए या बिना घटाए, तो उस वाले वैल्यू को हम लोग 100% मानते हैं। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे कि लेट, पहले तो सॉल्व लिख लेता हूँ मैं, उसके बाद लिखेंगे लेट हमारा जो ओरिजिनल प्राइस है, जिसको मैं शॉर्टकट में ओपी लिख देता हूँ, बी हंड्रेड परसेंट, वो हमारा 100% होगा। अब यहाँ पर इंक्रीज कितना हुआ है, तो इंक्रीज होने के बाद कितना इंक्रीज हुआ पहले तो वो लिखेंगे हम लोग। इंक्रीजमेंट भी आप लोग लिख सकते हो कि इंक्रीजमेंट कितना हुआ है, तो वो हुआ इंक्रीजमेंट 8% का। तो इसका मतलब कि जब 100% शुरू में था और 8% उसमें और मिला दिया गया है, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, प्लस करेंगे या माइनस करेंगे, जल्दी बताओ। बिल्कुल सही कहा आपने, प्लस किया जाएगा। तो इसका मतलब कि जो इंक्रीज होने के बाद जो प्राइस बना है ना, वो एक्चुअल में है ना, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे प्राइस या फिर इंक्रीज प्राइस, डायरेक्ट लिख देता हूँ मैं इसको, इंक्रीज्ड प्राइस। तो इंक्रीज जो प्राइस है, पहले देखो 100% तो ओरिजिनल था, प्लस 8% और बढ़ गया, तो वो हो जाएगा हमारा 108%। इसका मतलब कि इंक्रीज होने के बाद जो प्राइस बना है वो 108% बना है। ओके, तो ये वाला जो मेरे पास नंबर है ना, ये एक्चुअल में 108% है, और बस वहीं से हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। अगर हमको ये पता चल जाए कि जो दिया हुआ नंबर है वो कितना परसेंट है, तो हम लोग वहां से 100% आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा 108% ही हो जाएगा 1566। हमको कितना निकालना है, हमको निकालना है 100%। तो हम लोग क्या करेंगे, 108 को इधर ट्रांसफर करेंगे, तो इधर बच जाएगा परसेंट, तो ये हो जाएगा हमारा 1566 डिवाइड बाई में 108। अब अपने को तो परसेंट निकालना नहीं है, अपने को 100% निकालना है, तो इधर और इधर दोनों साइड 100 का मल्टीप्लाई कर दो। अब इसको कट कीजिए और आपका ओरिजिनल प्राइस निकल करके आ जाएगा। अगर इसी को भी आप एक्स मान करके सॉल्व करते हैं ना, तो 4-5 लेन प्लस और कर लो, उसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाता है, इसलिए ये ट्रिक लगाइए, तुरंत सॉल्व कीजिए। हम लोग कट करते हैं, दोनों 9 से कट हो रहे हैं, कैसे मुझे पता चला, 8 और 1 9 होता है, तो ये हमारा 9 से कट हो जाएगा। यहाँ 6 और 6 12 हो गया, और 6 प्लस किए तो 18 आ गया, 18 जो है 9 के टेबल में आता है, यानी ये नंबर भी 9 से कट हो जाएगा। तो पहले 9 से कट करेंगे, 9 1 जा 9, 10 में से 9 कट हुआ बचा 1, वो आगे जाकर इसको 18 बना देगा, तो 9 2 जा 18। ऊपर में 9 1 जा 9 हो जाएगा, यहाँ पर 15 में से 9 कट हुआ बचा 6, वो आगे जाकर इसको 66 बना देगा, तो 9 7 जा हो जाएगा हमारा 63। तो यहाँ 66 में से 63 कट हुआ बचा 3, वो आगे जाकर इसको 36 बना देगा, तो 9 के टेबल में 4 टाइम पे आता है 36। अब ये 12 हो गया, ये हमारे पास 174 हो गया, दोनों 6 से कट हो रहे हैं, तो पहले मैं दोनों को 6 से कट कर लेता हूँ। ये देखो 6 2 जा 12 हो जाएगा, यहाँ पर हमारे पास 6 के टेबल में 6 2 जा 12 हो गया, 17 में से 12 कट हुआ तो बचा 5, वो 5 आगे जाकर के 54 बना देगा, तो 6 9 जा हमारा 54 हो गया। अब ये नीचे 2 है ऊपर 29 है, आपस में कट हो नहीं सकते, तो 2 से मैं इसको 100 को काट देता हूँ 50 टाइम पे, तो बचा क्या मेरे पास 29 इंटू फिफ्टी बचा। तो बस आप 5 का जल्दी से टेबल पढ़ो, 5 9 या 45 हो जाएगा, 45 का यहाँ पर हम लोग 5 लिख लेते हैं, कैरी कर देंगे 4, 5 2 जा हो जाएगा 10 और 4 हो जाएगा 14, और ये जो जीरो इसको उतार दो।
यानी कि रुपी 1450 जो था यही इसका ओरिजिनल प्राइस था, और इसी प्राइस में 8% बढ़ाने के बाद दुकान वाले ने हमसे कितना रेट ले लिया, 1566 ले लिया। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन जब इंक्रीज हो रहा हो। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो में करते हैं जिसमें डिक्रीज होता हो, और मैं चाहता हूँ कि आप लोग और ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब वगैरह करें ताकि अब जल्दी से जल्दी व्हाइट बोर्ड से भी, अभी तो पहली बार वीडियो बना रहा हूँ व्हाइट बोर्ड में, आपको थोड़ा सा अच्छे से दिख भी नहीं रहा होगा, इसमें बहुत सारी चीज़ों की सुधार की जरूरत है, जैसे आपको क्लियरिटी चाहिए, है ना, बहुत सारी एडिट करने की जरूरत पड़ेगी अब मुझे। तो मैं चाहता हूँ जल्दी से आपको मैं अब स्मार्ट बोर्ड जो होता है ना, डिजिटल वाला बोर्ड जिसमें पहले से क्वेश्चन लिखा हुआ रहता है, बस उस टाइप से आपको पढ़ाना चाहता हूँ जल्दी से जल्दी, तो सपोर्ट कीजिए ताकि वो बोर्ड जो बोर्ड है हमारा वो भी जल्दी आ जाए, ठीक है। तो चलिए अब जो दूसरा क्वेश्चन है, दूसरे टाइप का जो क्वेश्चन है उसे सॉल्व करते हैं। एक इस टाइप से भी क्वेश्चन आता है जहाँ पर आपको Percentage को कम करके दिया हो। जैसे हमारे पास क्वेश्चन है क्लास एट के बुक में कि the value of a machine depreciate every year by twenty percent. एक मशीन का जो वैल्यू है वो हर साल ट्वेंटी परसेंट कम हो जा रहा है। तो अगर प्रेजेंट वैल्यू यानी अभी का जो वैल्यू उस मशीन का वो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपी है, तो बताइए कि उसका वैल्यू जो था लास्ट ईयर ना वो कितना था। तो यहाँ पर क्वेश्चन में अच्छी बात यह है कि इसमें केवल लास्ट ईयर का पूछा है तो हम लोग को केवल एक बार निकालना पड़ेगा। अगर लास्ट के दो साल पहले का पूछा रहता तो हमको दो बार निकालना पड़ता, तीन साल पहले का पूछा रहता तो तीन बार निकालना पड़ता, और उसके लिए फिर हमारा वो कंपाउंड इंटरेस्ट वाला रूल भी जो है ना, फॉर्मूला, वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो वो सब हम लोग बाद में सीखेंगे, अभी हम लोग केवल Percentage के बारे में सीख रहे थे, तो इसको परसेंट वाले मेथड से कैसे बनाना है वो समझते हैं। तो हमसे क्या बोल रहा है भैया कि 20% डिप्रिशिएट हो रहा है, यानी कि कम हो रहा है। कभी मशीन का जो वैल्यू होता है ना वो कम होता है, बढ़ता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जानते हैं कि अगर हमारा ओरिजिनल प्राइस 100% था, यानी कि लास्ट ईयर पिछले साल अगर उसका प्राइस 100% था तो उसमें से 20% माइनस हो गया होगा इस साल, तो 100 में से 20 माइनस होगा तो कितना आ जाएगा, 80% आ जाएगा। यानी कि ये वाला जो नंबर है ना ये एक्चुअल में 80% दिया हुआ है। बस इतना आपको समझना है। कितना आसानी से समझ में आ गया कि ये जो नंबर 80% है, क्यों 80% है, क्योंकि पिछले साल 100% का था, 20% डिप्रिशिएट हो गया यानी कम हो गया, कम होना यानी कि माइनस करना, तो माइनस करेंगे 100 में से 20 तो 80 आ जाएगा। यानी कि वी हैव, हमारे पास अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, 80% दिया हुआ है, और 80% का ही वैल्यू है one lakh and sixty thousand rupee, one two और ये थ्री जीरो। तो अगर 80% इतना है तो 100% कितना होगा, ये जानने के लिए हम लोग इधर परसेंट को रहने देते हैं, इधर वन लाख सिक्सटी थाउजेंड लिख लेता हूँ थोड़ा अच्छे से इस बार, ठीक है। ये 80 को इधर ट्रांसफर करेंगे तो यहाँ करके ये डिवाइड में 80 हो जाएगा, और हमको 100% निकालना है तो इधर भी 100 से मल्टीप्लाई कर दो और इधर भी 100 से मल्टीप्लाई कर दो। तो पहले तो मैं नीचे के एक जीरो से ऊपर के एक जीरो कट कर देता हूँ। अब एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा, वन टू थ्री फोर और ये फाइव जीरो उतर जाएगा क्योंकि टेन से मल्टीप्लाई भी हो जा रहा है। तो ये टू और one two three four five zero हो गया, यानी टू लाख रुपी जो था उसका पिछले साल प्राइस था। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए, और जरूरी नहीं कि आप क्लास सेवन या एट में तभी आपको ये सब चीज़ें काम आएंगी। अगर आप कंपटीशन तक की तैयारी कर रहे हैं और आपको Percentage अगर क्लियर नहीं है तो ये सारे क्वेश्चंस आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। अभी देखो इस वाले वीडियो में पूरे के पूरे जितने भी क्वेश्चन दिए हुए आपकी क्लास सेवन एट वाले बुक में वो मैं कवर नहीं कर सकता, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो हम लोग उसके लिए एक नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे जहाँ पर जो और भी क्वेश्चन दिए हुए हैं थोड़े अलग टाइप के, कि ट्वेंटी परसेंट किसी मेटल में टोटल हमारे पास एक बर्तन है मान लो, उसमें कुछ जिंक है, कुछ कॉपर है, है ना, तो कॉपर कितना परसेंट है, कॉपर कितने ग्राम है, इस टाइप से इसी के आगे के लेवल के जो क्वेश्चन होंगे उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। ये वीडियो मैंने बेसिक आपके लिए इसलिए बनाया है ताकि आपको समझ में आ जाए कि जो आपने कोर्स परचेस किया है उसमें आपको क्या क्या फायदा होने वाला है, कितने डिटेल में आप समझने वाले हो चीज़ों को, आपका रिवीजन बहुत अच्छे से हो जाएगा इस वीडियो को देख करके। आप ये हमारा लाइव क्लास में इसलिए नहीं ले रहा हूँ क्योंकि लाइव क्लास लेने से एक देखो नुकसान ये होता है ना बच्चों का कि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। अभी मैं चीज़ों को जल्दी से रोक करके इतना क्वेश्चन लिख ले रहा हूँ, उसके बाद फिर मैं आगे आपको समझा दे रहा हूँ फटाफट, आपका टाइम बचा रहा है। अगर यही लाइव क्लास रहता तो इसको मैं मिटाता फिर लिखता तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता। तो अगर आप चाहते हो कि हमसे लाइव पढ़ना है तो जल्दी से हमें सपोर्ट कीजिए ताकि मैं एक डिजिटल बोर्ड ले दूं आपके लिए, उसमें पहले से क्वेश्चन लिखे रहेंगे, बस मुझे स्लाइड करना रहेगा और फटाफट मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, तो उसमें आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। इसमें लाइव क्लास में बहुत टाइम वेस्ट हो सकता है, इसीलिए मैंने लाइव क्लास नहीं लिया है। और इसमें क्या क्या चीज़ों को सुधारने की जरूरत है, आपसे मुझे सजेशन की भी जरूरत पड़ेगी। आप अपना फीडबैक भी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। सारे के सारे बच्चे जो कोर्स को परचेस किया वो भी बताइए, जो कोर्स परचेस नहीं किया वो भी बताइए कि इन इसमें अब क्या क्या सुधारने की जरूरत है, ठीक है। और जो बच्चे परचेस नहीं किए वो जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल को बस आपको ज्वाइन करना है, हमें थोड़ा सा सपोर्ट करना है। चलो बच्चों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग, जय हिंद।